दोस्तों मैच खत्म होने के बाद एलीस पैरी और आरसी बी के एक स्टाफ मेंबर के बीच बहुत ही शौकिंग इंसिडेंट देखने मिला और इस दोरान एलीस पैरी तो अनकंफर्टेबल हुई ही साथ ही समृती मांदाना भी काफी ज्यादा नाराज दिखाई दी जी हाँ दोस्तों हम बात कर रहे हैं रॉयल चैलेंजर्स बैंगलोर वर्सेस दिल्ली कैपिटल्स के बीच अरुन जेटली स्टेडियम में खेले गए वुमेंस प्रीमियर लीग के फाइनल मुकाबले की जहां RCB की टीम ने दिल्ली कैपिटल्स की टीम को आठ विकेट से हरा कर पहली बार WPL की ट्रॉफी पर RCB का नाम लिखवा दिया लेकिन इनी सब के बीच जब ओन रेंज कैप मिलने पर एलीस पैरी इंटरव्यू दे रही थी तभी टीम स्टाफ के एक शक्स ने आकर एलीस पैरी को हग कर दिया और इस दोरान अचानक हुए इस इंसीडेंट से खुद एलीस पैरी भी अनकंफर्टेबल हो गई और वहीं पास में खड़ी स्मृति मांदाना भी इस दोरान काफी ज्यादा गुस्से में दिखाई दी दोस्तों इस बारे में आप क्या कहना चाहेंगे कमेंट करके अपनी राय बताईए